तो जितेंद्र जी, आजकल जो समय है स्टूडेंट्स के एग्ज़ाम्स चल रहे हैं और जो एग्ज़ाम्स हैं उनमें कुछ ऐसा माइंडसेट हो जाता है कि बंदा या तो बिल्कुल नहीं पढ़ पाता या बच्चा इतना फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि वो पढ़ने के बावजूद वो पढ़ा हुआ सब कुछ भूल जाता है। यानी कि जो सिचुएशंस हैं पेरेंट्स के लिए बहुत मुश्किल हो जाती है उस समय संभालनी।
जी।
तो ऐसी क्या रेमेडीज़ हैं या ऐसे क्या कारण हैं कि बच्चों का ऐसा माइंडसेट हो जाता है या बच्चे ऐसा बिहेव करना शुरू कर देता है, तो उसके लिए आप क्या हमें प्रेफर करेंगे?
आ, नमस्कार नेहा जी। सबसे पहले तो मैं अपने सभी श्रोताओं को आपका सबका अभिनंदन। आ, मैं नेहा जी सबसे पहले तो ये बड़ा आसान आज एक उपाय आपको दूंगा। उपाय बेसिकली मेरे मेरा खुद का बनाया हुआ नहीं है, ये हज़ारों सालों से हमारी ऋषि मुनियों की ये खोज है, वह है रुद्राक्ष।
जी।
रुद्राक्ष खास करके चार मुखी एकाग्रता का, कंसंट्रेशन का सूचक माना जाता है। और क्योंकि जो रुद्राक्ष है वह रुद्र के अक्षरों से निकले हैं, मतलब भगवान शिव के जो अश्रु हैं वहां से निकला हुआ एक ऐसा बीज है जो बड़ा स्पिरिचुअल है।
भगवान शिव।
और अगर आप रुद्राक्ष के अंदर char mukhi rudraksh की बात करें तो इसके जो लॉर्ड हैं वे भगवान ब्रह्मा जी हैं, और ब्रह्मा जी को ज्ञान का अधिदाता कहा जाता है। तो ज्ञान से, एजुकेशन से, ये सबसे जो इनका नाता है वह है भगवान ब्रह्मा जी। और char mukhi rudraksh मैं अक्सर अपने सभी छोटे बच्चे जिनका कंपटीशन या पढ़ाई से या एकाग्रता से कभी-कभी नाता टूटता है, मैं उनको सलाह देता हूँ, कोई इसकी कोई बहुत, ये कोई बहुत महंगी चीज़ नहीं है, परंतु उसको लाल या सफ़ेद या खाकी धागे में गले में पहना जा सकता है।
जी।
आप अपने बच्चे को ज़रूर पहनाइए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। और इसको कभी-कभी शिवालय में शिवलिंग के साथ टच करवाना या जब भी पूर्णमासी की रात हो तो आपको चंद्रमा की रोशनी में रखने से ये पूरी तरह से चार्ज भी हो जाता है।
जी। जितेंद्र जी, जैसे आपने रुद्राक्ष की बात की, आपने बहुत ही इजी टिप बताया क्योंकि इजीली अवेलेबल भी हो जाता है, लेकिन इसकी पहचान करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। और बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल भी आ रहा होगा कि रुद्राक्ष जो है वो हर व्यक्ति नहीं पहन सकता, हर व्यक्ति उसको धारण नहीं कर सकता, क्योंकि उसकी सूक्ष्मता जिसे कह लीजिएगा, उसकी स्वच्छता का पूरा ध्यान भी रखा जाता है और बच्चे कई बार ऐसा नहीं कर पाते हैं।
बच्चे चंचल हैं, लेकिन मैं हाँ ये ज़रूर कह सकता हूँ कि बच्चों का तो चलो मैं ये नहीं कहूँगा कि उन्हें, हाँ अगर आप कंपटीशन के अंदर हैं, कोई इंटरव्यू है, कंपटीशन है, या आपको पूरी एकाग्रता चाहिए तो फिर मैं आपको सलाह दूंगा, जैसे आप मान लीजिए अपने लिए पूछते हैं या कोई भी अडल्ट आदमी जो कहता है कि मैं आ, मुझे एकाग्रता भी चाहिए, मुझे फेम भी चाहिए, नेम भी चाहिए, तो उसके लिए उसे paanch mukhi rudraksh पहनना चाहिए, क्योंकि उसके जो अधिष्ठा, जो उसके देवता हैं वे भगवान शिव खुद हैं, स्वयं हैं।
जी। जी।
जिस तरह भगवान शिव की तीसरी आंख एकाग्रता की सूचक होती है, उसी तरह से इसके अंदर भी। और दूसरी बात, भगवान शिव को चंद्र का चंद्रदेव भी कहा जाता है। चंद्र क्योंकि माथे मस्तक पर धारण करते हैं, तो चंद्र से ही हम एजुकेशन भी देखते हैं। तो चार मुखी और पांच मुखी लगभग लगभग बच्चों को मैं चार मुखी बोलता हूँ, लेकिन अगर उसको पांच मुखी आप, आप पहन नहीं सकते तो paanch mukhi rudraksh आप उसको चांदी के साथ या धागे के साथ बांध कर उसको चांदी के गिलास में या किसी साधारण गिलास में डिप कर सकते हैं। हाँ, मैं कांच के गिलास में नहीं बोलूँगा, उसको डिप कर सकते हैं और उसका जल आप पी सकते हैं। दूसरी बात, जो रुद्राक्ष हैं, रुद्राक्ष के साथ साथ कभी-कभी कुछ भद्राक्ष भी होते हैं और कुछ प्लास्टिक के भी होते हैं। तो मेरे कार्यालय से जो आप हमसे भी संपर्क कर सकते हैं, अगर हम लोग इसकी एक्सरे रिपोर्ट्स के साथ, इसकी पूरी लैब रिपोर्ट्स के साथ आईएसओ सर्टिफाइड हम लोग प्रोवाइड करते हैं।
जी।
हमारा ऑल ओवर इंडिया में हमसे कई पेरेंट्स हमसे ही लेते हैं या खुद के लिए लेते हैं, तो हम लोग पूरे इंडिया और ओवरसीज़ हम लोग इसकी सप्लाई करते हैं। अगर कोई आ, मेरे भाई बहन या कोई बंधु चाहिए हो उनको, तो आप हमसे हमारे कार्यालय में हमारे स्टाफ से संपर्क करके भी वे मंगवा सकते हैं।
जी। तो जितेंद्र जी, एक आखिरी सवाल इसी से रिलेटेड मैं ज़रूर जानना चाहूँगी कि जैसे अभी आपने बताया कि char mukhi rudraksh जो है वो बच्चे पहन सकते हैं, अमूमन इसके बहुत सारे मुख होते हैं, जैसे दस मुखी तक रुद्राक्ष होते हैं।
नहीं नहीं, रुद्राक्ष तो इक्कीस मुखी तक जाते हैं।
जी, तो इक्कीस मुखी तक अगर हम बात करें रुद्राक्ष होते हैं, लेकिन उसका कैसे पता लगाया जाता है अमूमन कि हमें कौन सा सूट करेगा?
देखिए, ये एक अलग विषय है, आ, आ, मैं आपको नेहा जी बताना चाहूँगा। एक मुखी रुद्राक्ष से लेकर जो तेरह मुखी रुद्राक्ष तक है वो लगभग लगभग आप समझिए चार पाँच सौ रुपये से लेकर दस पंद्रह हज़ार रुपये तक मिल जाता है। परंतु इसके बाद जैसे ही आप चौदह मुखी से आप इक्कीस मुखी तक जाएंगे तो इनकी वैल्यू लाखों रुपए में चले जाएगी।
जी।
पहली बात। दूसरी बात, आपको आपका अभी आपने पूछा पढ़ाई के लिए, तो मैंने आपको चार मुखी बोला। अगर आपको किसी दुश्मन पे विषय विजय हासिल करनी है तो आपको छह मुखी रुद्राक्ष बोलूँगा। अगर बीमारी पे विजय हासिल करनी है तो मैं आठ मुखी रुद्राक्ष बोलूँगा। अगर आपको अपना ऑरा बढ़ाना है या किसी तरह से कोई इलेक्शन लड़ना है, कोई कंपटीशन में आपको है अपना, आपको ऐसा फेम चाहिए जिसमें लोग आपका ऑरा देखकर चकाचौंध हो आपका ऑरा, तो कोई ऑफिसर रैंक हासिल करना है या इस तरह की प्रोग्रेस चाहिए तो बारह मुखी रुद्राक्ष चाहिए होगा। इसी तरह से अगर आपको नव दुर्गा की सिद्धियां हासिल करनी है तो नौ मुखी रुद्राक्ष आएगा।
जी।
ब्रह्मा विष्णु महेश या महाकाली महालक्ष्मी महागौरी की साधना करनी है तो तीन मुखी रुद्राक्ष के साथ आएगा। अकेले गौरी शंकर जी की अगर आपको आ, अगर आपकी शादी नहीं हो रही है या जो जो बहनें जिनकी शादी नहीं हो रही, तो उनके लिए मैं आपको उनको सजेस्ट करूंगा कि वो दो मुखी रुद्राक्ष धारण करें, क्योंकि वो माँ पार्वती और भगवान शंकर का प्रतीक हैं। या फिर उस दो मुखी rudraksh ki mala से जप करें। हाँ, अगर उनकी शादी हो चुकी है और उनकी शादी में कले कलेश आ रहा है तो फिर वो जो रुद्राक्ष हैं वह आपको गौरी शंकर दो रुद्राक्ष जो स्वयं पैदा होते हैं, हालांकि इसमें नकली बहुत आते हैं क्योंकि ये कॉस्टली होते जाते हैं, तो इनकी हज़ारों में होने की वजह से दो प्लास्टिक के रुद्राक्ष लेके जोड़ने या कैसे भी जोड़ने तो वो अलग चीज़ हो गई, वो विषय अलग है, इसीलिए हमने बोला सर्टिफाइड होने चाहिए।
जी। जी।
तो ये रुद्राक्ष जो है ये इनको गौरी शंकर का है। अब बच्चा नहीं हो रहा है किसी के, या संतान नहीं हो रही है, या उसको गणपति जी की आराधना करनी है तो गणपति जी का गणेश रुद्राक्ष आता है।
जी।
अगर उसे खाली ब्रह्म भगवान शंकर की ही तप तप करना है तो एक मुखी रुद्राक्ष आ गया। तो ये हर रुद्राक्ष में उसका एक उसके नियम, उसके उसका उसके उसके कौन से देवता हैं जो उसके डोमिनेटेड देवता हैं, उसका जप क्या है उसको।
जी।
और दूसरी बात क्या है कि रुद्राक्ष है क्या, एक खाली पेन ड्राइव है। अब वो वो पेन ड्राइव आपको कैसी चाहिए? जब आप कोई काम करते हैं तो आपको दो जी बी चाहिए, चौंसठ जी बी चाहिए, एक सौ पच्चीस जी बी चाहिए, या फिर तो उसी तरह से वो एक पेन ड्राइव का काम करती है।
जी।
वो अंदर से खाली है, हॉलो है, परंतु उसको चार्ज कैसे करना है तो उसके लिए उसके मंत्र हैं, उसकी पूजाएं हैं, उसका तप है। और जैसे जैसे वो आप पाठ और पूजा करते हैं या उसको रूल उसको फॉलो करते हैं तो उस रुद्राक्ष के अंदर, वो पेन ड्राइव के अंदर वो डाटा भरना शुरू हो जाता है और वो आपको आगे चलकर वो आपकी, आप कह सकते हैं कि आपका जो ऑरा एनर्जी है उसमें सेव होती है और वो आपको उसका फ़ायदा मिलता है।
सेव हो जाता है। जी। जी।
तो ये रुद्राक्ष में अपने आप में एक बहुत बड़ी साइंस है। हाँ, हम आगे चलकर और भी गाइड करेंगे लोगों को। किसी भी तरह का कोई रुद्राक्ष चाहिए हो, हमारे पास हर तरह का रुद्राक्ष अवेलेबल है और उसकी बाकायदा आप अगर उसको एक्सरे करवाएंगे तो मैं जो जो लोग रुद्राक्ष मंगवाते हैं, हम लोग लगभग छः सात मुखी से आगे सबको साथ में हर एक एक्सरे देते।
जी।
तो जिस तरह से आप अपने लंग्स को आप एक्सरे में देख पाते हो ना, अलग अलग रिब्स को, उसी तरह से आप जब रुद्राक्ष का एक्सरे करवाएंगे तो उसकी एक एक रिब दिखेगी अंदर से।
जी।
उसका जैसे आप किसी चेस्ट को अंदर से देख सकते हो वैसे ही रुद्राक्ष को। और ये सबसे ऑथेंटिकेटेड है क्योंकि कोई नकली रुद्राक्ष ऐसा नहीं हो पाएगा।
हम रुद्राक्ष की एक्सरे प्रोवाइड करते हैं, अगर किसी को संशय हो तो वो खुद भी करवा सकता है। इसी तरह से उसको आर्टिफिशियल केमिकल या उसकी कोई ऐसा कुछ छेड़ा छेड़छाड़ तो नहीं हुई, उसको उसके मुख नकली तो नहीं बनाए गए। अब वो आदमी चार मुखी को दस मुख बनाने की कोशिश करेगा तो वो पाँच सौ वाली चीज़ पचास हज़ार की हो सकती है, परंतु इस तरह से ये सब चीज़ें उसमें दिखती हैं। लेकिन ये सब चीज़ें हम लोग गाइड करते हैं, हम लोग अपने, हमें पूरे इंडिया से ओवरसीज से फ़ोन भी आते हैं।
जी।